मेरे साथ हैं Bharat Singh Solanki जी, जो jammu kashmir के इंचार्ज हैं। सर, गृहमंत्री अमित शाह ने बहुत सारे सवाल उठाए हैं, कहा है कि एनसी के साथ कांग्रेस ने गठबंधन करके गलती की, अलग झंडा बनाना चाहती है एनसी, तो ये तमाम सवाल वो उठा रहे हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी, उनके नेता, आप तो जानते हैं कि सत्ता हथियाने के लिए कोई भी मंसूबे करके वो अपनी बातें करते रहते हैं। कांग्रेस अपनी आइडियोलॉजी और फिलोसॉफी के साथ हमेशा काम करती है। हमारे लिए पावर से ज़्यादा लोगों, जनता का इम्पोर्टेंट है, डेमोक्रेसी, संविधान का इम्पोर्टेंट है और इसीलिए हम गठबंधन करते वक्त इन बातों का बहुत ध्यान रखते हैं, संविधान का, लोकतंत्र का, और इसलिए हम सम, ये गठबंधन करते हैं तो इस गठन गठबंधन में भी हम अपनी फिलोसॉफी, आइडियोलॉजी के बारे में हमेशा चिंतित रहते हैं।
उन्होंने सवाल उठाया कि 35 से 370 को वापस लाना चाहती है एनसी, अलगाववाद फैलेगा, पाकिस्तान से बात कराना चाहती है, तो कांग्रेस पार्टी क्या इन तमाम चीजों में शामिल है?
देखिए, आप भी मजाक कर रहे हैं। कांग्रेस की फिलोसॉफी, आइडियोलॉजी तय है। एनसी के साथ हमारा अलायंस वो एक jammu kashmir के लोगों की भलाई के लिए, अच्छाई के लिए है, संविधान को बचाने के लिए है, लोकतंत्र को बचाने के लिए है। और हमारा जो अलायंस है उसमें कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पर आने वाले समय में हमारी सरकार साथ में मिलकर काम करेगी।
सर, वो ये कह रहे हैं कि नेशनल कॉन्फ्रेंस आरक्षण छीनना चाहती है, जितना भी अभी आरक्षण दिया पहाड़ियों को, बकरवाल को दिया, इस तमाम बातों को वो मुद्दा बना रहे हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी जो मन में चाहे वो बोल ले। कांग्रेस अपनी फिलोसॉफी, आइडियोलॉजी, हमारी लीडरशिप, हमारे jammu kashmir के नेता और jammu kashmir के कार्यकर्ता बहुत समझदार है और आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी बौखला गई है, डर गई है, इसलिए ऐसी बातें कर रही है।
नहीं सर, वो उनका भी तो गठबंधन रहा है पीडीपी के साथ और, और
वो पावर पाने के लिए किसी भी के साथ कर सकते हैं। हमने पंजाब में भी देखा है, हमने बहुत सारे अदर स्टेट में भी देखा है। उनका रवैया हमेशा पावर ओरिएंटेड है। वो देश की जनता, उनकी तकलीफें, बेरोजगारी, महंगाई या किसी भी मुद्दे पर वो कभी ध्यान नहीं देते।
सर, कितनी सीटें फाइनल हो गई हैं, कब तक लिस्ट आ जाएगी?
वो आपको पता चलेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए। कैमरामैन प्रकाश गुप्ता के साथ खुर्रम शहजाद, News18 दिल्ली।